Friends, हम सभी गलती करते हैं, पर कभी-कभी अपने जीवन में financial related गलती काफी बारी पड़ती है, और एक ऐसी गलती हम हमेशा हर साल करते हैं, जब हम अपना tax saving investments प्लान कर रहे होते हैं, अपना income tax बचाने के लिए, और ज्यादा तर हम कोई भी insurance plan खरीद लेते हैं, ये समझे बिना ये हमारे को कौन से insurance की जरुवत है, actually हैं, तो आईए इस वीडियो में जानते हैं, कौन सा insurance plan हमारे लिए सबसे अच्छा है, friends, मैं हूँ C.A. Haven और आप देख रहे हैं, आपका अपना YouTube चैनल, Sural Finance वीडियो को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि कोई भी वीडियो आपका मिस नहों, दोस्तों, सबसे अच्छा और सबसे सस्ता insurance, term insurance होता है, तो friends, term insurance लेने से पहले जानते हैं, कौन से 6 points का ध्यान देना जरूरी है, पहला, कब term insurance financially कोई dependent है, जैसे कि आपके माता-पिता, या आपकी wife, या बच्चे, तो आपको term insurance जरूर लेना चाहिए, और जल्दी लेना चाहिए, ताकि आपका सालाना premium कम बने, जितनी कम उमर में आप insurance चालू करेंगे, आपका premium fix होता है आपके age के अनुसार, तो अगर कम उमर में आप अपना insurance चालू करते हैं, तो आपका premium, lifelong, कम amount पर fix होगा, दूसरा, कितना term insurance आपको लेना चाहिए, हम सभी का term insurance का वर minimum हमारी कमाई का 10 गुना होना चाहिए, और maximum आप इसे 20 गुना तक ले जा सकते हैं, यानि कि अगर कोई साल का 10 लाग रुपे कमाता है, तो उसका कम से कम term insurance दस गुना, यानि कि 1 करोड होना चाहिए, और maximum आप 2 करोड तक ले सकते हैं, तीसरा, क्या एक single insurance plan sufficient है, फ्रेंट्स, अगर आप एक plan लेते हैं, तो वो sufficient है, अगर आपने अपनी total income का कम से कम 10 गुना insurance cover लिया हुआ है, चौथा, क्या rider add करना अकलमंदी है, rider का मतलब होता है add-on features, किसको add-on अच्छा नहीं लगता, पर friends, insurance के साथ add-on features के लिए हमारे को अपनी जेव धीली करनी पड़ती है, हम अपने insurance cover में riders add करा सकते हैं, ताकि हमारा insurance cover हमें additional benefits प्रवाइड कर सके, जरूरत के time पर, for example, इन benefits को riders कहते हैं, जैसे कि accidental death benefit, accidental disability benefit, waiver of premium benefit, तो अगर आपको लगता है कि आपको riders की जरूरत है, तो riders जरूर लीजिए, पांचवा, कितने time के लिए insurance cover लेना चाहिए, term insurance का cover कम से कम हमारे कमाने वाले सालों में जरूर होना चाहिए, यानि कि अगर आज आप 30 साल के हैं, तो कम से कम अगले 30 साल के लिए आपको term insurance जरू आते हैं, अगर हम job में हैं, तो हमारी retirement is in general 60 साल की होती है, तो अगर आप 30 साल के हैं, तो अगले 30 सालों के लिए जरूर एक term insurance plan लीजिए, और last में term insurance offline लेना चाहिए, या online लेना चाहिए, friends, दोनों के अपने फायदे और नुकसान है, मैं आपको suggest करूंगा, कि आप अपने insurance agent के through ही term insurance plan ले, क्योंकि term insurance में insurance cover कापी बड़ा होता है, और बीच में अगर agent रहेगा, तो emergency में हमारा काम आसान हो जाएगा, बाकी सभी और types के insurance के लिए मैं suggest करूंगा कि आप online भी ले सकते हैं, पर term insurance क्योंकि एक बहुत बड़ा cover होता है, और कापी important cover होता है, तो मैं आप अपने agent के through ही term insurance ले, last में एक सुझाओ में आपको जरूर देना चाहूंगा, life insurance खरीदें, तो term insurance plan जरूर ले, और term insurance लेने के बाद किसी दूसरे type के investment या insurance के बारे में सोचें, friends, अगर आपको term insurance select करने में, या term insurance related आपकी कोई भी query है, तो नीचे description में मैंने एक link दिय आप उसे भर कर submit कर दीजे, हम आपको contact कर लेंगे और आपकी query को solve करने की पूरी कोशिश करेंगे